नमस्कार, Jansatya News में आपका स्वागत है। मैं हूं दिवाकर विक्रम सिंह। वारिस पठान ने एक बड़ा बयान दे दिया है और उस बयान के मायने क्या हैं ये हमें समझना जरूरी है और इसको समझने के लिए जरूरी इसलिए भी है क्योंकि इस देश को सहमति के रास्ते पर आगे बढ़ाना है। पठान ने कहा कि 100 करोड़ भारतीयों पर 15 करोड़ लोग भारी पड़ेंगे। भारी क्यों पड़ेंगे और भारी पड़ने की क्या जरूरत है, हम इस बात को समझना चाहेंगे jdu के वरिष्ठ नेता Afzal Abbas जी से। Afzal Abbas जी, वारिस पठान जी को इस तरह की बात करनी क्यों पड़ी?
देखिए, वारिस एआईएम की जहाँ तक बात करें, इसके पहले असदुद्दीन साहब, असदुद्दीन ओवैसी के छोटे भाई अकबरुद्दीन ओवैसी का भी बयान आया था कि मुस अगर पुलिस को छोड़ दिया जाए, अगर फ्री हैंड कर दिया जाए तो हम सब पे भारी पड़ेंगे। मुझे लगता है कि इनकी तरबियत में आ गई है। और एक तो है कि आज के डेट में इस तरह के इख्तलाफात, इस तरह के बयानात, कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट देके वन नाइट मिरेकल वाली बात है, रातों रात जो है एकदम लोग एकदम लाइमलाइट में आ जा रहे हैं। और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है, ज़ाती तौर पे मैं कह सकता हूं कि ऐसे बयानात देश हित में तो है ही नहीं, समाज हित में भी है नहीं, लेकिन ये अपने मुफाद के लिए करते हैं और इसको तरजीह आप जैसे हमारे जैसे लोग टीवी चैनल पे जो एक तस्करा, एक तबसरा, एक चल चलना शुरू होता है जिसका उनको फायदा। आज देखिए वैसी कल बोले आज बोले और हर चैनल पे चल रहा, बैठे बैठे एक बयान दिया, पूरा देश ओवैसी ओवैसी और वारिस पठान वारिस पठान वारिस पठान हो रहा है।
मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं
मतलब यह है कि हम, मतलब इस तरह के बयानात की निंदा मैं कर रहा हूं, घोर निंदा करो, सिर्फ एआईएम के नेताओं की नहीं, जो जिन पार्टियों के नेता इस तरह का बयानात देते आ रहे हैं या देते हैं, न ये दिया है, उसकी 130 करोड़ जनता, मैं कहते हैं, मैं समझता हूं कि निंदा करती है और उनके बहकावे में नहीं आते। लेकिन अपने मुफाद के लिए कहीं ना कहीं अपने पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए भी लोग ऐसा करते हैं। लेकिन हिंदुस्तान की गंगा जमनी तहजीब रही है। मैं चैलेंज के साथ आपके इस चैनल के माध्यम से कहना चाह, चाहता हूं कि 15 करोड़ मुसलमानों की बात कर रहे हैं ना, 15 करोड़ में शायद ही दो चार ऐसे जो होंगे जो इनकी तायद के, बाकी सब के सब इस, इस, इस तरह के बयानात के बयानात की निंदा कर रहे हैं।
अफजल जी, अफजल जी, मैं मैं बहुत बहुत क्षमा के साथ ये बोलना चाह रहा हूं कि शायद वारिस ने जो ये डाटा दिया है वो भी सही नहीं दिया। इस देश में 20 करोड़ से ज्यादा मुसलमानों की आबादी है, तो फिर 15 करोड़ वाली बात है।
गलत दिया, लगभग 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 नहीं नहीं, बस वो देखिए एक, एक फ्लो होता है बात करने के दौरान में 15 करोड़ 20 करोड़ बोलता है, वो ये बात है।
जी।
लेकिन उनका इंटेंशन सिर्फ यही है कि मुसलमान अगर, जिन्होंने कहा ना कि औरतें रोड पे, शेरनी रोड पे आ गई है, पूरा लोग 15 करोड़ रोड पे आएगा तो ये 100 करोड़ भारी होगा, ये एक पैगाम देने के चा, चाह रहे थे और ये दिखाने की कोशिश किया कि मुसलमानों के हम नेता हैं।
जी।
अरे हिंदुस्तान में मुसलमानों की सच्ची हितैषी कोई पार्टी है तो ए I am M है। मैं समझता हूं कि इसका एक फायदा उठाने के लिए कोशिश कर रहे थे, लेकिन आ, इसी देश में मुस्लिम लीग बनी थी मुसलमानों की पार्टी, लेकिन आज तक हिंदुस्तान के मुसलमान ने मुस्लिम लीग को अपनाया नहीं।
जी
हम मुसलमान को नेता कौन हुआ? मुलायम सिंह। मुसलमानों को नेता कौन हुआ? लालू यादव, nitish kumar, कांग्रेस। लेकिन किसी मुस्लिम को अपना कायद नहीं माना।
मसला, मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि चाहे वारिस पठान हो, चाहे असदुद्दीन ओवैसी हो, वो वैक्यूम भरना चाहते हैं और ये बताना चाहते हैं कि इस देश में 20 करोड़ से अधिक मुसलमानों के नेता वो हैं।
मतलब हाँ जी जी ये बात, ये इसका ये इस तरह के बयान दे कि अपना सेंटीमेंट लेना चाहते हैं।
सिर्फ यही बात।
आप देखिए ना, अगर नेता वही होता है कि समाज के हर वर्ग के साथ हो, अगर ये बिहार में एक एक सीट जीते भी हैं तो मुस्लिम पॉकेट में जगह जीते हैं। अगर ऐसे जगह जीत के दिखा दे, हैदराबाद से हटके अगर आज तक एक एमएलए एमपी से ज्यादा नहीं बना पाए। खुद आप देखिए आंध्रा में और तेलंगाना में क्या पार्टी का एक्सपेंड करके दो चार एमपी जिता के लाते, तो मैं समझता हूं एक से एक ही एमपी पे क्यों सिमटा हुआ। इसका मतलब यह कि अपने यहाँ वहां चूंकि मुसलमानों की आबादी अच्छी खासी है, तो मुस्लिम सेंटिमेंट को मेंटेन रखने के लिए भी ये हो सकता है कि ऐसा बयान दिया जाए।
चलिए हम थोड़ा इससे हट के बात करते हैं।
हम्म।
क्या आपको लगता है, क्योंकि आप एक लीडर हैं, jdu के लीडर हैं, जहां सहमति की राजनीति को प्रधानता दी जाती है, आपके नेता nitish kumar जी भी हैं और आप भी, आप एक मुस्लिम भी हैं, आप नेता भी हैं, क्या ऐसी फीलिंग आम मुसलमानों में है कि इस समय 20 करोड़ मुसलमानों को अपनी ताकत दिखाने की जरूरत है, जैसा कि कुछ ओवैसी साहब या वारिस पठान साहब या कोई भी इस तरह के जहरीले बोल, मैं बात और मुद्दों पर आऊंगा, लेकिन पहले मैं ये स्पष्ट करना चाहता हूं कि एक मुस्लिम होने के नाते क्या आप फील करते हैं कि इस तरह की जरूरत है इस तरह की बात करने की?
देखिए, इस तरह की बात की जरूरत तो होनी ही नहीं चाहिए। जहां तक उनका जो सवाल है CAA, NRC, कैब और एनपीआर के मुद्दे पे वो बोल रहे हैं, मैं समझता हिंदुस्तान कल भी सेकुलर था, आज भी सेकुलर है और मैं आ, कल भी रहेगा। मैं हमेशा अपने चैनल पे अपने तकरीरों में कहा करता हूं कि हिंदुस्तान में मुसलमानों से ज्यादा हिंदुस्तान का हिंदू सेकुलर है। जब वो पंद्रह करोड़ की बात कर रहे हैं, बीस करोड़ की बात कर रहे हैं, अस्सी करोड़, अगर अस्सी करोड़ हिंदू अगर कॉमनल हो जाए, यानी कि अगर मुसलमान के मुखालिफ हो जाए, तो पंद्रह सोलह करोड़ मुसलमान की अहमियत क्या रहती है। इसका मतलब है कि हिंदुस्तान का, हिंदुस्तान के हिंदू जो है मुसलमानों से कहीं ज्यादा सेकुलर है। और यही वजह है कि मुसलमानों ने भी अपना कायद मुस्लिम को नहीं रहनुमा, अपना कायद नहीं चुना। जब भी चुना तो मुलायम सिंह हो गए, लालू यादव हो गए, अखिलेश जी हो गए, केजरीवाल हो गए और लोग भी हो, लेकिन ये कोशिश कर रहे हैं कि इसी बहाने हम एक्सपेंड करके जहां जहां चुनाव हो वहां जाके मुस्लिम की क़यादत के बुनियाद पे, मुस्लिम सेंटिमेंट की बुनियाद पे अपने पार्टी का विस्तार करें। लेकिन मैं समझता हूं हिंदुस्तान की गंगा जमनी तहजीब एक लंबे अरसे से रही है और रहेगी। इसके वकार का सवाल है, देश के वकार का सवाल है।
लेकिन लेकिन जिस तरह के विवादित बोल आ रहे हैं सामने, जिस तरह से विवादित बयान सामने आ रहे हैं, उसके पीछे हालांकि कुछ ऐसे भी नेताओं का योगदान है जो सरकार से संबद्ध हैं और खास करके केंद्र की राजनीति से उनका तारुफ है, इस तरह की बातें जो आ रही हैं, फिर ये जो देश की स्थिति है या देश की जो समरसता है वो कहां जाके पहुंचेगी?
ये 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 विवादित बयान, हाँ, ये विवाद हम्म अब बिल्कुल इसका नुकसान तो है अगर ये इस तरह की बात आप करें।
फिर आप लोगों को
नहीं नहीं बिल्कुल, अभी आपके पहले भी मैं किसी एक चैनल पर इसी मौजू पे था, मैंने, मैंने कहा कि सबसे बड़े कानून के दायरे में जो भी इस तरह के बयानात आ रहे हैं उस पर एक्शन लेना चाहिए। उसके पहले कानून, अरे देखिए अब कानून का चूंकि हम उसके कानून के कोई हम वही लॉ के कोई हम बहुत बड़े जानकार तो है नहीं, लेकिन जो कानूनी दाव पेच के जरिए इनके जो शिकंजा लगाने की कोशिश हो, होनी चाहिए उस पर करें।
किस तरह के एक्शन की बात कर रहे हैं
लेकिन उसके पहले पार्टी पार्टी लेकिन मैं एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, उससे पहले जो कानून अपना काम करे उससे पहले जिन पार्टी के नेता हों, जिस पार्टी के लोग हों, अगर उनके पार्टी के लोग इस तरह के बयानात देते हैं तो उनके सुप्रीमो को अविलंब पार्टी से निष्कासित कर दे, वरना ये परंपरा बढ़ती चली जाएगी और देश स्तर पर हर आदमी चाहेगा कि इस तरह के बयान करें।
अब्बास साहब, अब्बास साहब, मैं यहां रोकना चाहूंगा, मैं आपको यहां रोकना चाहूंगा। जी जी जी, सर आप, सर आप एनडीए के लीडर हैं, इस समय मानिए कि आप एनडीए के लीडर हैं, तो क्यों प्रधानमंत्री से नहीं कहते कि गिरिराज जी पर थोड़ा सा लगाम कसी जाए?
देखिए ऐसा है कि हम हमारी हम जिस हम जिस पार्टी से बिलोंग करते हैं, हमने अब तक कम से कम 2010 से लेकर 2020 तक के बीच में कम से कम सैकड़ों nitish जी की आम सभा में स्टेट शेयर किया। कभी हमारे नेता और हमारे वर्कर का भी इस तरह का बयान नहीं आया।
नहीं सर, jdu की बात नहीं हो रही है, बात जद(यू की नहीं हो रही है।
और नहीं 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 मैं मैं अप, मैं अपनी पार्टी की बात कर रहा हूं।
नहीं, आप अपने पार्टी के नहीं, आप, आप एनडीए के भी, आप एनडीए के भी घटक हैं, और फिर आप एक साथ बैठकर ये तय क्यों नहीं करते हैं कि जी जी जी,
हमेशा 226 यस, देखिए देखिए बिल्कुल सही बात है। प्रधानमंत्री ने कई बार ऐसा कहा, आप याद कर लिए तारीख उठा के भारतीय जनता पार्टी के पहले जो पंद्रह इसके पहले वाले टर्म में भी बहुत से ऐसे विवादित मुद्दे हुए, गौकशी वाले पे हुआ, गौरक्षक पे हुआ, बहुत सारे हुआ, मॉब लिंचिंग पे हुआ, उनके बयानात हमेशा सख्त रहे। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं, चाहे भारतीय जनता पार्टी के लोग हों, चाहे वो चाहे वो किसी पार्टी के हो, उनको इस पे असर नहीं पड़ा। उसका सीधा सा रास्ता यह था कि अगर इस तरह के बयान कि हमारे पार्टी का वर्कर या पार्टी के नेता करते हैं, अविलंब पार्टी से निष्कासित कीजिए। मैं यकीन के साथ कह रहा हूं, कानून बाद में काम करेगा, पार्टी को एक्शन लेना जरूरी है। फौरन उसका मनोबल टूटेगा कि हमें पार्टी से निकाल दिया गया, तब वो वो
मतलब आप यही कहना चाह रहे हैं ना कि प्रधानमंत्री भी चाह के भी गिरिराज को नहीं रोक सकते। आपकी बात से
नहीं नहीं ये मैं नहीं कह रहा प्रधानमंत्री आज कल भी बयान उन्होंने दिया, बिहार बिहार के बिहार बिहार के इशू पर बयान दिया था, उसके बावजूद फौरन जेपी नड्डा ने उनको बुलाया।
जी
इसका मतलब ये नहीं है कि कि पार्टी नहीं चाहती है, लेकिन कुछ लोग की आदत बनी हुई कि लाइमलाइट में रहने के लिए तनकीद एक तनकीद ही को एक अपना पॉलिटिकल बेस बनाना चाहते हैं, और तनकीद बेस तनकीद से बेस नहीं बनता, समाज के निचले स्तर तक जाके समाज सेवा करने के बाद ही आपका बेस बनता है। लालू यादव हो या रामविलास पासवान हो, nitish kumar हो, मुलायम सिंह हो, जो लोग भी हो, इस समाज के निचले पायदान से उठ के यहाँ तक सेवा करके आए, तो nitish kumar जमीन पर सेवा करके आए, उनका मुकाबला गिरिराज सिंह हो या कोई नहीं कर सकता है।
नहीं तो वारिस पठान और ओवैसी भी कह रहे हैं कि वो जनता की सेवा कर रहे हैं।
नहीं नहीं, जनता की सेवा क्या करे, ये तो चुनाव जीतना अलग बात है, नेता बनना अलग बात है।
मतलब आप, आप जद(यू) के वरिष्ठ नेता हो के कह रहे हैं ना कि कानूनी कार्रवाई की जानी चाहिए,
नहीं नहीं, बिल्कुल करना चाहिए, बिल्कुल मैं आपकी बात से सहमत हूं, बिल्कुल इस तरह के, इस तरह के बयानात पे एक्शन लेना चाहिए, चाहे पार्टी लेवल पे हो या कानून के दायरे में जो भी हो, जो भी हो, जिस पार्टी का हो।
लेकिन पठान साहब तो ये कह रहे हैं कि हमारी बात को तोड़ मरोड़ के पेश किया गया।
नहीं तोड़, देखिए, अब हमेशा बयान, जब बयानात इससे कंट्रोवर्शियल बयान आते हैं तो जब जब उसको सफाई देने की बात होती है तो कहते हैं कि मेरे मीडिया ने मुझे तोड़ फोड़ के दिखाया, लेकिन मीडिया देख रहा, आईने को झुटलाया नहीं सकता है।
तो क्या आपको लगता है कि बिहार की राजनीति को एक दशा और दिशा देने की कोशिश वारिस पठान या हो या ओवैसी साहब हो करने की कोशिश कर रहे हैं?
नहीं नहीं, हम ओवैसी साहब तो हमेशा ये एक मैसेज देना चाहते हैं।
क्योंकि
ओवैसी साहब पे मैं कमेंट्स फिलहाल नहीं कर रहा हूं इसलिए कि अभी मुद्दा वारिस पठान का है।
जी
ओवैसी साहब पार्टी का विस्तार करना चाहते हैं, बिहार में उन्होंने एक सीट जीता है <coughs> जिसके बुनियाद पे समझे कि बिहार में कामयाब हो जाएगा।
जी जी
बिहार में जिस तरह से जमीनी सतह पर उठाकर देख लीजिए, गड्ढे से लेके जमीन से लेके आसमान तक पहुंचाने के जो डेवलपमेंट के नाम पर nitish kumar ने काम किया है, वो उसका एहसान लोग भूलने वाले नहीं है। आज भी बिहार कल जो क्या था, पंद्रह साल पहले 2005 से पहले क्या था, गड्ढे में सड़क था, सड़क में गड्ढा था, लोग कहा करते थे। गांव के बच्चे जो आज हमारे बच्चे जो है ढिबड़ियों में ढिबड़ी जला के किताबें पढ़ा करते थे, आज अठारह घंटा बीस घंटा बिजली बिजली पहुंच रही है। ये स्कूल, स्कूल की इमारतों की बात करें तो सारे लगभग प्राइमरी और हाई स्कूल और सब स्कूलों की, की बिल्डिंगें जो ध्वस्त थी सब बनी है, तो तरक्की तो हुआ है। हाँ, कमियां कुछ तरह चूंकि हर तरह से पूरा नहीं किया था, किया था, लेकिन, लेकिन सीमित साधनों में मुख्यमंत्री ने जितना आगे काम किया है वो काबिल मुबारकबाद है। मैं उनके, मैं उनकी तारीफ कर रहा हूँ। और यही वजह है कि nitish kumar को बिहार नहीं हिंदुस्तान लेवल पर लोग इसको
मतलब आप कह रहे हैं कि बिहार में जो चुनाव होगा आने वाला समय है, nitish जी के नाम पे या विकास के नाम पे,
nitish जी के नाम पे, nitish जी के नाम पे विकास nitish दोनों जी, विकास किसने किया? nitish kumar ने किया। तो विकास प्लस nitish kumar, एक विजन किसने दिया काम करने का? nitish kumar ने दिया। चाहे एनडीए में रहे हो या यूपीए में रह के महागठबंधन में भी, अब महागठबंधन में भी रह के सात निश्चय योजना की बात आप करें तो महागठबंधन में ये एजेंडा तय हुआ था कि सात निश्चय योजना हम चलाएंगे, तो घर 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 पानी, जल, बिजली की बात, कच्चे सड़कों की बात, नालियों की बात, जो भी हो साथ हो, साथ उस वक्त भी था, उसको फिर कंटिन्यू रखा गया। फिर जब बीजेपी, जब हम महागठबंधन से गठ नाता तोड़ा और एनडीए में आए तभी कंटिन्यू रखा गया। इसका मतलब विजन nitish kumar के काम कर रहा है वहां पे, और डेवलपमेंट के मुद्दे पे काम होगा, अभी वोट मांग, वोट लड़ेंगे और इलेक्शन लड़ेंगे, वो मिलेगा वो।
किसी भी तरह के ध्रुवीकरण से आप इनकार कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला।
देखिए, ध्रुवीकरण करने की कोशिश तो हर लोग करता है, जो लोग, जो लोग मुखालिफ तो करना चाहेंगे, कभी कुछ कहेंगे कभी कुछ कहेंगे, nitish kumar को गाली बकेंगे, कुछ कहेंगे, कभी कहेंगे बैकवर्ड फॉरवर्ड की बात करेंगे, कभी कुछ कहेंगे, लेकिन उसके बावजूद भी हर आदमी देखिए, आज भी, आज केजरीवाल क्यों जीते, मैं एक लाइन का जवाब देता हूं।
कौन कर रहा है? जी जी जी
ये मैंने उस दिन भी एनडीटीवी पे, मैंने और चैनलों पे मैंने कहा था कि 2010 में, मैं आपके ऑन एयर इस चैनल पे बोल रहा हूं, कि 2010 में जब jdu मैंने ज्वाइन किया था, कम से कम मुझे याद है 50 के आसपास में मैं सब उनके मुख्यमंत्री जी के साथ सभाओं में शिरकत की थी। और जहां भी मुख्यमंत्री जाया करते थे उस वक्त उस वक्त पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं थे, और राष्ट्रीय अध्यक्ष थे शरद यादव जी। जहां भी जाया करते थे और सिर्फ कहते कि अब मैंने कुछ काम किया है तो मुझे वोट दिए, आप दीजिएगा ना, यकीन मानिए दोनों हाथ उठा के मजमा कहता मैं आपके साथ हूं। मैं तो समझता हूं कि दिल्ली में जो हुआ, केजरीवाल ने इमिटेशन किया, नकल किया और उसको चार पांच मुद्दे जो गिना है, पा, पा, फ्री बिजली, फ्री पानी, बिजली, शिक्षा, मोहल्ला क्लिनिक, उसको उसको नहीं नहीं मैं मैं नहीं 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 मैं नहीं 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 मैं एक बात कर, मेरी बात डिसकंटिन्यू हो जाएगी।
कहीं आपको ऐसा तो नहीं लग रहा है, आपको ऐसा तो नहीं लग रहा है कि इस तरह
तो ये दिल्ली के अवाम ने इसको अडॉप्ट कर लिया और वोट दिया। तो एक सत्तर विधानसभाओं के क्षेत्र में इतनी छोटे से चार काम करके ये ये मतलब जीत सकते हैं। तो nitish kumar पंद्रह साल से जितना जमीन से लेके आसमान तक बिहार को पहुंचाने वाले हैं, पहुंचाया उन्हें, तो क्या बिहार के अवाम भूल जाएगी? नहीं भूलेगी।
कितनी सीटों को जीत लेंगे सर आप?
देखिए हम लोग ये ये कहना, अब देखिए इस चैनल पे तो बोले कि हम सब जीत जाएंगे, लेकिन इतना है कि हम, मेरा टारगेट है 200 प्लस एनडीए रहेगा।
इस तरह के जहरीले बोल और विवादित बयानों पर, और ऐसा मानना है Afzal Abbas जी का, जो जद(यू) के वरिष्ठ नेता हैं, वो ये मानते हैं कि कहीं न कहीं सहमति की राजनीति से ही देश आगे बढ़ सकता है, लेकिन उन्हें पूरा भरोसा है कि बिहार में आने वाले चुनाव में आवाम उनके साथ है और पूरे बहुमत के साथ nitish kumar जो है एक बार फिर मुख्यमंत्री बनेंगे। हमारे साथ आपने बातचीत की और बेबाक राय रखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।